Hey guys, मैं हूं नंदिनी और स्वागत है आपका मेरे चैनल Words Of Nandini में। आ, आज इस वीडियो में मैं करने वाली हूँ मेरा इंडियन क्लोजेट ऑर्गेनाइज। जैसे कि विंटर्स आ गए हैं और विंटर्स के कपड़े निकल गए हैं, तो मुझे जो मेरा वार्डरोब है, जो मेरा इंडियन वार्डरोब है, जो मेरी अलमीरा है, उसको दोबारा से रीऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। आ, हम मुझे अपने उसमें विंटर्स के कपड़े अपने कैजुअल कपड़ों के साथ एडजस्ट करके रखने हैं। आ, तो वो कैसे करना है, वो कैसे करते हैं, वो मैंने सोचा कि उस पर एक वीडियो क्यों ना की जाए, ताकि अगर मेरी तरह आप भी अभी अपनी अलमीरा ऑर्गेनाइज करने वाले हैं या करने की सोच रहे हैं तो आपको भी थोड़ा आइडिया मिल जाए। तो बिना किसी देरी के अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि आपको मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। So without a further ado, let's start our video. So this is my Indian closet, which is an almirah, जो कि अभी बिल्कुल खाली है। इसमें मैं अब आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से आपके पास भी अगर इस तरीके की अलमीरा है तो आप उसे कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हो, किस तरीके से अपनी जो चीज़ें हैं वो आप इसमें रख सकते हो। ये आप देख सकते हैं नीचे तक बिल्कुल खाली है ये अभी। तो ये है वो सारे कपड़े जो कि मैंने अभी इस अलमारी से निकाले हैं। इसमें हमारे कैजुअल कपड़े जो होते हैं वो हैं, और जो हमारे विंटर्स के कपड़े हैं जो मैंने अभी निकाले हैं वो हैं। तो ये हम अभी देखेंगे कि मैं इसे कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ। और ये जो बॉक्सेस आप देख रहे हैं, ये जो मेरे बेटे के कपड़े हैं जो बिल्कुल न्यू हैं, अनटच्ड हैं, वो सारे भी मैंने अलमीरा में ही रखे हुए थे। ये बच्चों के बहुत सारे कपड़े हो जाते हैं, इतने यूज़ भी नहीं हो पाते, तो सारे एज it is जो हैं जितने मैं यूज़ करती हूँ तो हैं ही, बाकी जो अनयूज्ड कपड़े हैं वो ये हैं। तो वो ये जो कपड़े हमने निकाले नहीं हैं अभी तक, और अब वो बड़ा हो गया है तो अब ये निकलेंगे भी नहीं, तो ये वो कपड़े हैं कुछ, ये भी मैंने अभी अलमीरा में ही रखे हुए हैं, तो इसको भी हम अलमीरा में ही एडजस्ट करेंगे। तो ये कुछ वार्डरोब ऑर्गेनाइजर्स हैं, ये बॉक्सेस जिसमें कि आप अपने कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो। ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किए हैं, तो अभी देखते हैं कि इसमें हम क्या और कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, क्या चीज़ें रख सकते हैं। तो अगर आपको भी ऐसी चीज़ें यूज़फुल लगे कि जैसे मैंने अभी यूज़ किया है, जो मैं अभी यूज़ करूँगी और आपके लिए भी यूज़फुल है, तो आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। तो अब मैंने शुरू कर दिए हैं अपने कपड़ों की तह बनाना, और कपड़ों को तह बनाना भी एक आर्ट है, एक कला है। ये मुझे नहीं पता था पहले, शादी से पहले तक, क्योंकि शादी से पहले मैं ये सब काम ही कभी नहीं करती थी। ऑफिस से ऑफिस से पहले कॉलेज, और कॉलेज के बाद फिर ऑफिस स्टार्ट हो गया था, तो ऑफिस से आना, बस खाना खाना, सो जाना, फिर सुबह उठ के ऑफिस चले जाना, और वीकेंड्स पे कहीं घूमने चले जाना, यही सब चलता था।
बट आफ्टर मैरिज जब आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं, uh, जब आपको uh, सारी चीज़ें खुद से करनी होती हैं, तब आप सारी चीज़ें सीख जाते हो। तो सबसे पहले जो है मैं सारे कपड़ों की तह बना के रख लूँगी और उसके बाद मैं डिसाइड करूँगी कि मुझे कौन से कपड़े को कहाँ पे रखना है, कैसे रखना है। वैसे जो जब ऑर्गेनाइज आप कुछ भी करते हो, खास करके अलमीरा वगैरह, तो सबसे बोरिंग पार्ट होता है कपड़ों को तह लगाना। ये मुझे बहुत बोरिंग काम लगता है, बट करना पड़ता है। हाँ, I am sure आपको भी करना पड़ता होगा और आपको बोरिंग भी लगता होगा, मगर क्या कर सकते हैं, can't do anything about it. मैं हो रही हूँ थोड़ा बोर कपड़े तय करते करते, तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा म्यूज़िक चलाया जाए। तो ये आ गई है मेरी ग्रीन टी जो कि मेरे हस्बैंड बना के लाए हैं। Thank you so much. <laughs> तो मैं थोड़ा ये ग्रीन टी पी लेती हूँ, उसके बाद दोबारा से फिर कंटिन्यू करते हैं। तो ये मेरा क्लोज़ेट हो गया है ऑर्गेनाइज पूरी तरीके से। अब मैं आपको एक ड्रॉअर दे देती हूँ। ये जो बिल्कुल ऊपर का ड्रॉअर आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने ये जो मेरे बैग्स हैं वो रखा हुआ रखे हुए हैं। ये मेरे बैग्स हैं, ये मेकअप बॉक्स है एंड ये मेरे स्लिंग बैग्स जो हैं वो मैंने रखे हुए हैं यहाँ पर, और ये एक पाउच है। और उसके बाद यहाँ पर मैंने रखे हैं कुछ अपने हुडीज़ एंड जैकेट। ये है मेरी विंटर, जैसे जनवरी की जो सर्दी आती है उसके लिए जैसे बड़े मोटे मोटे जैकेट्स चाहिए होते हैं उस टाइम पे, तो ये है वो दो बड़े बड़े जैकेट्स जो मैंने यहाँ रखे हैं। उसके बाद हम बात करें नीचे के ड्रॉर्स की, तो यहाँ पे मैंने रखे हैं। अच्छा, मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इस वाली अलमारी में जो मेरे जितनी भी जैसे ड्रेसेस हैं, जैसे लहंगा या साड़ीज़ या हैवी सूट्स जो होते हैं, उसके लिए ये वाला वार्डरोब नहीं है, उसके लिए मैंने एक अलग वार्डरोब यूज़ किया है। यहाँ पे मेरे सिर्फ जो कैजुअल वेयर्स हैं जो कि मैं डेली वेयर में पहनती हूँ या फिर कभी कभी कहीं आने जाने में थोड़ा बहुत पहन लेती हूँ, वही चीज़ें मैंने यहाँ रखी हैं। तो यहाँ पे जो मेरी वेस्टर्न वेयर में जो पैंट्स हैं, जीन्स हैं, वो मैंने रखी हुई हैं। और उसके नीचे हैं मेरे रेगुलर वेयर के कुर्ते। ये जो आप देख रहे हैं, ये वाली जो लेयर है वो मेरी रेगुलर वेयर के कुर्ते हैं।
जो गर्मियों के थे बिल्कुल वो मैंने अभी हटा दिए हैं और ये थोड़े ऐसे हैं कि मैं पहन सकती हूँ जिनको अभी। और यहाँ पर मैंने रखी हैं अपनी पजामियाँ और प्लाजोज़ और लोअर्स, ये मैंने एक सेक्शन में रखा है, लोअर, पजामीज़ एंड प्लाजोज़, और ये कुर्तीज़ मैंने एक सेक्शन में रखी हुई है। उसके बाद यहाँ पर बात करें तो इस वाले ड्रॉर में मैंने रखा है कुछ ऐसे सूट्स जो कि कभी एकदम से कहीं जाना हो तो आप पहन के एकदम से जा सकते हो, तो वो सूट्स मैंने यहाँ पर रखे हैं। ये आप देख सकते हैं इस तरीके का है और ये मैंने एज अ सेट ही पूरा सेट रखा हुआ है विद पजामी और प्लाजो और विद चुन्नी। ये मेरे सूट्स हैं यहाँ पर। एंड ये जो आप दो लेयर देख रहे हैं, ये तो मैंने कैप रख दी है ऊपर ऐसी, तो ये जो आप ये वाली ये और ये आप जो मेरी ये लेयर देख रहे हैं, ये दोनों मेरे, ये जो दोनों लेयर है ये दोनों मेरी वेस्टर्न टॉप और टी शर्ट्स उसकी है। तो जितने भी मेरे टॉप्स हैं और टी शर्ट्स हैं वो मैंने यहाँ पर रखी हुई है। उसके बाद जो आप यहाँ पे ये दो बॉक्सेस देख रहे हैं, इसमें एक बॉक्स में मैंने रखे हैं अपने जितने भी मेरे दुपट्टाज हैं वो रखे हुए हैं, जो मैं रेगुलरली कैजुअली जैसे वियर करती हूँ कुर्तीज़ तो उसके ऊपर लेने के लिए। और ये जो आप बॉक्स देख रहे हैं ये वाला, इसमें जो है मैंने अपने जो इनर वेयर्स होते हैं वो रखे हुए हैं। अच्छा, उसके बाद आ, हम आते हैं हमारे जो ये इसके नीचे वाला ड्रॉर है, आप देख सकते हैं ये है मेरे स्वेटर्स एंड स्वेटशर्ट, ये है मेरे इनर्स, और यहाँ पे है मेरे कुछ स्ट्रॉल्स। ये दे, आप देख रहे हैं ये वुलन श्रग है एंड ये कुछ मेरे स्ट्रॉल्स हैं जो मैंने यहाँ रखे हुए हैं। These are socks, जितने भी मेरे सॉक्सेस हैं वो मैंने इस बॉक्स में करके रख लिए हैं। इस बॉक्स को मैंने सॉक्स के लिए यूज़ किया है। और इसके नीचे यहाँ पर मैंने रखे हैं जो मैंने आपको बताया जो आदि के जो मेरे बेटे के कपड़े हैं जो बिल्कुल अभी यूज़ नहीं हुए हैं और न्यू हैं एज it is, तो वो मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं एज it is, जो उसके बॉक्सेस हैं कपड़ों के। और ये कुछ उसके टॉयज़ हैं which is also unused, and these are my some clothes which is unused, which I have not used till now, so those are in these boxes. So that's all. This is the tour of my Indian wardrobe you can see over here. So guys, देखा आपने, ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बताया कि आप इंडियन जो क्लोजेट है उसको किस तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कैसे रख सकते हैं। तो I hope कि मेरा ये वीडियो जो है वो आपको पसंद आया हो, इससे आपकी थोड़ी हेल्प हुई हो। और अगर आपकी इससे थोड़ी सी भी हेल्प हो तो मेरे इस वीडियो को LIKE किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे अपना फीडबैक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।